बोल श्याम प्यारे की जय हो, हारे के सहारे की जय हो। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों मित्रों हो जाइए सावधान, तीनों लोकों में मच गया है हड़कंप, अब दुश्मन भगवान को प्यार होगा। यह घटना किसी के हाथ में नहीं है मित्रों, सच्चाई जानकर सब कुछ स्वाहा हो जाएगा। आज इस वीडियो कौन देखा बिल्कुल मत करना, क्योंकि पांच दिनों का खेल शुरू होने वाला है। चलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जय काल भैरव अवश्य ही लिख दीजिएगा। दोस्तों आपको बता दें, अभी तक आपके जीवन में जितना बड़ा होना था हो गया, जितना कष्ट आपको अपनी जिंदगी में देखना था उतना दोस्तों आपने देख लिया। अब आपके जीवन में जो समय आने वाला है, यह समय आपकी जिंदगी में तीन बड़ी बड़ी खुशखबरियां लेकर आएगा। यानी कि जिन खुशियों को पाने के लिए आप सालों से तरस रहे थे, तड़प रहे थे, अब वह खुशियां आपके कदमों में होगी। आपको बस यह ध्यान रखना होगा कि आप आज की इस वीडियो को अंत तक देखें और खिड़की दरवाजे बंद कर कर देखें, क्योंकि यह जो गुप्त जानकारी आज हम आपको बताने वाले हैं, यह गलती से भी आपके दुश्मनों को पता नहीं लगना चाहिए, वरना दोस्तों आपका दुश्मन आपके खिलाफ बहुत बड़ा षड्यंत्र रच देगा। जी हां दोस्तों, पिछले सात सालों से आपके जीवन में एक ऐसा गुप्त दुश्मन है जो पीठ पीछे आपको बर्बाद करने की कसम खा चुका है, जो बिल्कुल भी नहीं चाहता कि आप अपने जीवन में आगे बढ़े, जो नहीं चाहता कि आप जीवन में तरक्की करें, और इसके लिए वह किसी भी हद तक गिर सकता है। तो मैं आप सभी से केवल इतना ही सी बात कहना चाहूंगा कि दोस्तों, आज मैं आपके दुश्मन का नाम बताकर रहूंगा। बस बेटा, अब तुम्हें और सहन करने की आवश्यकता नहीं है। तुमने अपने जीवन में बहुत दुख देख लिया, अब तुम्हारा सामना होगा तो केवल और केवल खुशियों से होगा। तुम बस मेरे दोस्तों आज इस वीडियो में अंत तक बने रहना। आज मैं तुम्हारे दुश्मन की सारी पोल खोल दूंगा और आपको आपका सटीक राशिफल बताऊंगा, जो अगले 24 घंटे में आपकी बहुत ज्यादा काम आएगा और आपकी जिंदगी बदल देगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले दोस्तों, यदि आपके जीवन में भी बहुत दुख है, यदि आप भी बहुत सारे संकटों से परेशान हैं और सारे उपाय कर कर थक चुके हैं, हार मान चुके हैं, लेकिन आपके जीवन में खुशियां नहीं आ रही, तो आपको बता दें आज के इस वीडियो को मिस मत करिएगा, क्योंकि आज इस वीडियो में हम आपको राशिफल तो बताएंगे, साथ ही साथ बालाजी महाराज के चरणों में आपकी अर्जी भी पहुंचाएंगे, जिससे कि दोस्तों आपके जीवन में जो दुख, जो परेशानियां चलती आ रही हैं, उन सभी परेशानियों से एवं दुखों से आपको मुक्ति दिलाएंगे। हम दोस्तों दिल से आपका भला चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमारे जितने भी दर्शन हैं, जो हमें रोजाना सुनते हैं, देखते हैं, वह सदैव खुश रहे।
उनके परिवार में हमेशा खुशियां आती रहीं, दुख उनके जीवन से हमेशा दूर रहे। और इसके लिए दोस्तों हम आपको बहुत महत्वपूर्ण जानकारी रोजाना प्रदान करते हैं, तो आप बस अंत तक बने रहना। वीडियो की शुरुआत करने से पहले यदि आप बालाजी महाराज के सच्चे भक्त हैं तो अभी के अभी के आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। उसी के साथ दोस्तों जो भी भक्त सच्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय श्री राम तीन बार लिख देगा, मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आने वाले अगले 24 घंटे में बालाजी महाराज के चरणों में उसे भक्तों की अर्जी लग जाएगी और बहुत जल्द आपकी अर्जी स्वीकार भी होगी। यदि आपको मजाक लग रहा है तो मत करिए, लेकिन यदि आपको हम पर एक प्रतिशत भी भरोसा है तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में एक बार सच्चे मन से जय श्री राम लिख देना। देखना फिर कैसा बड़ा चमत्कार आपके जीवन में होता है। रातों रात आपकी जिंदगी बदल जाएगी, आप भी खाओगे। है बालाजी महाराज मुझ पर तो आपकी कृपा हो गई, तो देर मत करो, अभी के अभी यह उपाय कर लो। देखिए आने वाले अगले सात दिनों जितना ज्यादा हो सके अपने आप को तैयार करके रखें कि मुझे क्या करना है इस समय में और कितना पैसा खर्च करना है, यानी एक समय और बजट, इन दो चीजों का प्रबंधन आपके पास होना चाहिए, तभी आप परिवार के लिए समय भी निकल पाएंगे, तभी आप अपने जीवन साथी को डेट पर भी ले जा पाएंगे और इन्हीं चीजों से परिवार और व्यापार जॉब में संतुलन बना रहेगा। यहां पर आप कम करते हैं, वह मेहनत करेंगे, दिल लगाकर सच्चे मैन से शिद्दत के साथ, तो शत्रु आपसे जलेंगे, शत्रु आपसे परेशान होंगे। ये बात स्वाभाविक है, चाहे वो कार्य क्षेत्र हो, चाहे वो व्यापार हो, चाहे वो विद्यार्थियों का हो, हर जगह ये फॉर्मूला तो लगता ही लगता है। तो आपको दूसरों के बहकावे में नहीं आना है, इतना ध्यान रखिएगा, क्योंकि लोग हमें गिरने के लिए किसी भी तरह की चाल चल सकते हैं। हमें चाहिए कि हम अपने विवेक से कम लें, इतना आप ध्यान रखें। आपके कैरियर और व्यवसाय में थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती हैं, संभल कर रहिएगा, समस्या का समाधान ढूंढ ही लेंगे। इंसान की जीवन में जब मुसीबतें आती हैं तो एकदम से घबरा जाता है, उसका बुद्धि विवेक कहीं चला जाता है, वह सर पकड़ लेता है और सोचने लगता है कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ। लेकिन भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, जीवन में जब भी कोई समस्या आती है तो उसका निवारण, उसका समाधान उसी के साथ आ जाता है। लेकिन इंसान है कि रोने धोने में इतना व्यस्त हो जाता है कि उसे समाधान को देख नहीं पता। तो अब जीवन में कोई भी समस्याएं दलिएगा नहीं, बिंदास रहिएगा और सोचेगा आखिर ऐसा कैसे निपटाया जाए, इसे कैसे ठिकाने लगाया जाए। आपको भी बुद्धि विवेक से उसका समाधान जरूर मिलेगा और यकीन मानिए आप उसे विजय का लेंगे। जनवरी के शुरुआती 20 दिन कैसे गए वो हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हमें मतलब है हमारा आने वाला समय अच्छा हो। इसलिए आपको तीन चीजों पर सबसे ज्यादा ध्यान देना है।
सबसे पहली चीज है दोस्तों, आपके कर्म जिंदगी में कर्मों की मार से कोई बच नहीं पाया है। कर्म आप जैसे करेंगे वैसे फल आपको मिलेंगे, तो कल आपको भी मदद मिलेगी है। अगर आज आप किसी को खाना खिला रहे हैं तो कल आपको भी खाना मिलेगा। अगर आज आप किसी की नौकरी लगवा रहे हैं तो हो सकता है कल आपकी भी तरक्की होगी। तो कर्म लौट कर आता है, अच्छे का अच्छा फल और बुरे का बुरा फल देकर जाता है। तो कर्मों को सबसे पहले सुधारना है जनवरी के अंतिम दिनों में। दूसरे चीज दोस्तों, सोच जमाना बदल रहा है तो हमें भी अपनी सोच को बदलना होगा। अगर हम पुराने जमाने की सोच लेकर चलेंगे तो कहीं ना कहीं यह चीज हमारे बच्चों को भड़काने लगेगी, यही चीज हमारे बिजनेस, नौकरी, व्यापार को प्रभावित करने लगेगी। आपको भी अपनी सोच को मॉडर्न रखना है और आज के जमाने के हिसाब से चलाना है। दोस्तों, व्यवहार हमें सभी से व्यवहार बनाकर चलना है। किसकी मदद लेनी पड़ जाए हमें नहीं पता, लेकिन वह इंसान हमेशा हमारी मदद के लिए खड़ा होना चाहिए। ऐसा व्यवहार हमारा हो, इतना आपको ध्यान रखना है। तो सभी से प्रेम पूर्वक बात करिए। किसी को कुछ मदद करनी पड़े तो उसे समय अपना कम रोक कर भले उसकी मदद करिए, लेकिन उसके मैन में एक जगह बनाया कि ये इंसान अच्छा है और जीवन में जब इसे मदद की जरूरत पड़ेगी तो मुझे किसी भी कीमत पर खड़ा होना है। ऐसा व्यवहार लोगों के साथ बनाया। अगर यह तीन चीजों पर आपने ध्यान देना शुरू कर या तो आपका आने वाला समय शानदार हो सकता है, आपके कामों में काफी तेजी देखी जाएगी, समाज में आपकी छवि मजबूत होगी, कोर्ट कचहरी, बैंकिंग, सलाहकारों से जुड़े कम बहुत अच्छी तरह से चलते रहेंगे। साथ साथ दोस्तों, संतान बख्शी से भी आपको सुखद समाचार मिलने वाला है। अपने मनोबल को बस कम मत होने देना, अपने लक्ष्य पर अच्छी तरह से ध्यान देना। ऐसा करने में दुश्मन आपको रोजगार ने अवसर मिल सकते हैं। लेकिन अब रेडीमेड गारमेंट्स या कॉस्मेटिक का कारोबार करते हैं तो समय बहुत अनुकूल आपके लिए रहेगा। कहीं भी पैसा निवेश करने से पहले जानकारी निकल लीजिए कि कहीं वह चीज गलत तो नहीं। अगर सही है, साला मशहूर करना है तो आप निवेश कर सकते हैं। विद्यार्थियों का पट से मैन थोड़ा भटक सकता है। आज का जो जमाना है वो बहुत ज्यादा विज्ञान से जुड़ चुका है। हम जब पढ़ करने जाते हैं तो हमारे सामने हमारा फोन ए जाता है, हमारे दोस्त हमें बुला लेते हैं, मनपसंद मूवी ए जाती है तो चीज कंसंट्रेट नहीं कर पाती, मैन भटक जाता है। तो प्रतियोगी परीक्षाओं या साक्षात्कार की तैयारी में लगे हुए युवाओं को अगर मेहनत करनी है, सफलता पाने हैं, तो अपने ध्यान को एकाग्रता के साथ एक जगह रखना सीखना होगा, क्योंकि अब बार बार यही गलती कर रहे हैं। आपका ध्यान बहुत भटक रहा है, ये आपके लिए सही नहीं है। कार्य क्षेत्र में सीनियर आपकी जमकर तारीफ करने वाले हैं, क्योंकि आपने हमेशा दिल से मेहनत की है।
अब जब हमारे उच्च अधिकारी हमारे तारीफ करेंगे तो छोटे मोटे कर्मचारी को कहीं ना कहीं बात झाटकेगी की मेरी तारीफ क्यों नहीं हुई, आपने मेहनत की है, यह बात वह नहीं समझेगी। दुश्मन तो छाती पीट पीट कर रोएगा। आपको अपनी मेहनत जारी रखनी है, अपने कामों को करते रहना है। प्रेम संबंधों में प्रगति आने वाली है। लव पार्टनर के साथ एक बहुत अच्छा समय बिताने का मौका आपको मिलेगा। इससे बढ़िया बात और क्या हो सकती है। भाग्य का भी पूरा समर्थन मिल रहा है। यदि किसी को अपने दिल की बात बतानी है तो समय अच्छा है। फरवरी के माह में वैसे ही प्यार के बीच आप होने वाले हैं। प्रेम संबंधों में बहुत गलत फहमियां उत्पन्न हो सकती हैं। अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं तो संभावना यही का रही है। नकारात्मक ग्रह आपके ऊपर नजर बनाए हुए हैं। छोटी छोटी गलत फहमियां दिक्कतें देगी, इससे दूर कर लीजिएगा, उसी में आपकी भलाई है। अतिरिक्त जिम्मेदारी मिलने पर उसे स्वीकार करना है, संकोच बिल्कुल भी नहीं करना है। खुले दिल से उसका स्वागत करना है, क्योंकि इन जिम्मेदारों से आपके पद और आपके कद दोनों में ही वृद्धि होने वाली है। बदलते मौसम के प्रति सेहत का आप ध्यान रखें, नहीं तो बीमारियों होगी। जब महीने का अंत आता है तो आपको पैसों की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है, जिस वजह से आपको उधर भी कभी-कभी लेना पड़ जाता है। तो एक बजट का प्रबंधन करना सीख लिया आप, यह आपकी सबसे बड़ी कमजोरी नजर आ रही है। और साथ ही साथ बार बार गुस्सा हो जाना, छोटी छोटी बातों का पटना बनाना और बहुत सारा एक ही बात पर बयानबाजी करना, किसी को कोसना या किसी से व्यवहार खराब कर लेना आपकी सबसे बड़ी गलती है और वही दुश्मन करता है। इसलिए कोशिश करिए आपका व्यवहार विनम्र, आप लोगों से जब बात करें तो शांति के साथ बात करें, विनम्रता के साथ बात करें, ताकि आपकी बातें उन्हें चुभे ना और वो आपसे हमेशा इंस्पायर हो, हमेशा आपकी सलाह मांगे और जब आपको उनके जरूरत पड़े तो आपकी मदद करने के लिए हमेशा वे तैयार हो। ऐसे व्यवहार आपको जिंदगी में बनाने हैं। इसी के साथ दोस्तों, जो पांच दिन का समय है, किस्मत वाला समय है, भाग्य का बहुत अच्छा समर्थन आपको मिलेगा, लेकिन अपने आप पर भी भरोसा रखना है। लोहे को गर्म होने का इंतजार मत करो, अपने तपन से उसे गर्म बनाओ, यानी अच्छा समय आने का इंतजार मत करो, जो समय चल रहा है उसे ही अपने अनुकूल बना लो। यही समय के अभिलाषा है और आपको इसे पूरी तरह से समझना है कि मैं घर बैठा रहूंगा तो मुझे वह नहीं मिलेगा जो भाग्य में लिखा है। मुझे उठाना होगा, हाथ पैर चलाने होंगे, मेहनत मजदूरी कटनी होगी, हार्ड वर्क करना होगा, तभी आपके हिस्से का धन, तभी आपके हिस्से के शुभ फल आपके पास आए। पारिवारिक जीवन में थोड़ी दखलंदाजी निर्मित हो रही है। परिवार की खिचखिच जो है या परिवार का जो गर्माहट है वो आपके कामों में दिक्कत दे सकती है। कई बार ऐसा हो जाता है।
घर पर जब लड़ाई झगड़ा होता है और आप ऑफिस जाते हैं तो आपका कम में मैन ही नहीं लगता। और कई बार ऐसा भी हो जाता है कि ऑफिस में बहुत ज्यादा कम आपके सर पर ए जाता है और आप जब घर आते हैं तो घर पे आपका मैन नहीं लगता। तो अब ऑफिस की चीड़ चीड़ घर लेकर नहीं जानी है, घर की चिड़चिड़ा ऑफिस लेकर नहीं आनी है। इतना ध्यान रखें, तभी यह संतुलन आपको संतुष्ट रख पाएगा, तभी यह संतुलन आपको प्रसन्न कर पाएगा। आने वाले अगले पांच दिनों में पड़ोसियों की ओर से थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, क्योंकि जब हमारे घर में किसी प्रकार का विवाद होता है तो अक्सर वह जाते हैं और आदमी घी डालने का कम करते हैं। ये वही लोग हैं जो आपकी खुशियों को आग लगा रहे हैं, जो बिना पूछे या बिना कहे आपको सलाह देने ए जाते हैं, बिना पूछे बिना वह आपकी जिंदगी में हक तशरीफ करने ए जाते हैं, आपके विवादों में बोलने लगते हैं। तो ऐसे लोगों को जरा अपने से दूर रखिए। और अगर घर का कोई मसाला चल रहा है, विवाह चल रहा है, मामला चल रहा है, तो उसे अपने घर की चारदीवारी में ही आपको सुलझा लेना है। यही आपके लिए अच्छा रहेगा। यही हमारी आपसे खास विनती है। आने वाले अगले पांच दिनों में किस्मत आपके साथ है, भाग्य पचासी परसेंट तक मौका दे रहा है। जाते जाते जनवरी का महीना आर्थिक तौर पर भले ही थोड़ा टांगे है क्योंकि आपने पैसा नहीं बचाया, लेकिन मेहनत के दम पर आप शुरुआत में ही बहुत अच्छा करेंगे फरवरी के महीने में। इसीलिए हमें तैयारी करनी है, बजट का एक प्रबंधन बनाना है और दुश्मनों से भी हाथ मिलना है। थोड़ा घमंड को त्याग करके हमें ऐसी कोई जड़ नहीं बचानी है जो आगे रहकर हमारे ही पेड़ को खराब करें। यानी दोस्तों, आपको दुश्मनों को जितना हो सके अपने टीम में शामिल करना है। यह बात है कि जो इंसान बार बार धोखा दे रहा है वह आगे आपका साथ देगा, इसकी कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन कोई आपका दुश्मन नहीं बचाना चाहिए। सभी को मीठे बोल बोलिए, वाणी को विनम्र रखिए, कोशिश करिए सभी आपकी टीम में जुड़ जाएं और सब एक साथ मिलकर के सफलता के लक्ष्य को तय करें। आने वाले अगले पांच दिनों में जिंदगी की रेस में आप थोड़े फीके नजर आएंगे, यानी कि बहुत सारे आपसे उस्ताद लोग बैठे हैं, आपको यह पता चलेगा तो आप खुद का मोरल थोड़ा डाउन कर लेंगे कि मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। हम आपको सिर्फ इतनी सलाह देंगे कि जिंदगी में कभी खुद को कम मत आंकिएगा, क्योंकि दोस्तों, एक जो दिया होता है वह बहुत छोटा होता है, लेकिन जब वह जलता है तो जितना पूरा जहां है सभी को प्रकाश कोई छोटा सा दिया मिटा सकता है। तो आप क्यों खुद को अपना समझते हैं? आप भी बहुत कुछ कर सकते हैं, आप भी किस्मत को नया जवाब दे सकते हैं, अपनी किस्मत अपने हाथों से लिख सकते हैं और जो लोग आपकी खुशियों को आग लगा रहे हैं उन्हें मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं।
कई लोग आपको भड़कते हैं, आपको तरह तरह से गिरने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपको उनके बातों में नहीं आना है, क्योंकि वह नहीं चाहते कि आप आगे जाएं। और अगर उनकी बातों में फंस गए तो कभी भी अपने लक्ष्य तक आप नहीं पहुंच पाएंगे। इसी के साथ दोस्तों, जिस प्रकार पतझड़ के बिना पेड़ पर नए पत्ते नहीं आते, उसी प्रकार से संघर्ष की बिना जीवन में अच्छे दिन नहीं आते। अगर जिंदगी आपसे संघर्ष कर रही है तो आपको बहुत कुछ देना चाहती है। आपको घबराना नहीं है, अपने कर्म पड़े रहना है। जो भी लोग व्यापारी हैं उन्हें व्यापार बहुत सोच समझ कर करना है। बेवजह निवेश ना करें, अपने पैसों को अपने पास रखें ताकि आप अपने व्यापार पर उसे लगा सके और ढेर सारा शुभ फल आप प्राप्त कर सके, क्योंकि व्यापारियों के लिए महीने की शुरुआत बहुत लाभप्रद रहेगी। बस पैसा जो बन रहा है उसे थोड़ा संभल कर रखिएगा, क्योंकि आने वाले समय में वह आपके कम आने वाला है। इस वीडियो के अंत में दो उपाय हम आपको बताएंगे जो आपके बहुत कम आएंगे, जो आपकी बहुत बचत करेंगे, बहुत आपकी जिंदगी को आसान बनाएंगे। तो अंत तक आप वीडियो को देखते रहिए। सावधानी एक बन रही है। विद्यार्थियों के लिए काफी समय से देखा गया है कि आप चीजों को टाल रहे हैं, हर चीज को आप पेंडिंग कर रहे हैं और आपका यही गलती आपके लिए मुसीबत खड़ी कर सकती है। हमें हर कार्य को उसी समय करने की कोशिश करनी है, क्योंकि अगर कामों को अटकत रहेंगे या डालते रहेंगे तो मुसीबत बहुत ज्यादा बढ़ाने वाली है। आपके लिए यह अच्छा है। दोस्तों, हो जाइए सावधान, आपके घर को उजाड़ देगी आपकी यह तीन गलतियां। बंद कर दीजिए यह काम करना, वरना आपका पूरा परिवार सड़क पर आ जाएगा। दोस्तों, अगले सात दिनों में सितारों द्वारा प्रचंड संकेत मिले हैं। अब आपकी जिंदगी स्वर्ग से भी बेहतरीन बनने वाली है। लेकिन आपको अभी के अभी ये तीन गलतियां करना बंद करना पड़ेगा, क्योंकि आप अनजाने में यह काम रोजाना करे जा रहे हो और आपको पता भी नहीं चल रहा है कि इन कामों के कारण आपका घर उजड़ रहा है। आपकी जिंदगी में आए दिन दुख तकलीफ आ रही है। आपकी जिंदगी धीरे धीरे नरक बनती जा रही है। आप दोस्तों अपने में ही मगन हैं, आपको भनक तक नहीं पड़ रही है कि आप क्या क्या अनर्थ कर रहे हो। लेकिन आज मैं आपको इस वीडियो में आपकी ही गलतियों के बारे में बताने वाला हूं। साथ ही आने वाले सात दिनों का महान राशिफल भी मैं आपको दूंगा। वीडियो बहुत ही खास है, क्योंकि यह वीडियो आपकी गलतियों को आपके सामने लाने वाली है। साथ ही अगले सात दिनों में आपकी जिंदगी में एक महाबदलाव हो रहा है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं कि क्या करना है आपको, क्या नहीं करना है। दोस्तों, मूर्ख ही होगा वह जो आज के इस वीडियो को आखिरी तक नहीं देखेगा, क्योंकि इतनी महत्वपूर्ण वीडियो को छोड़ने की भूल मत करना और पूरा का पूरा देखना।
थोड़ी सी जानकारी भी अगर आपके कान में नहीं गई तो फिर दोस्तों आपको बड़ा पछताना पड़ सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपके लिए रोजाना आपका महाराष्ट्र फल, साथ ही आपकी राशि से जुड़ी जरूरी जरूरी खबरें लाता रहता हूं। तो उसके लिए, उस मेहनत के लिए, उस परिश्रम के लिए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले। बिल्कुल मुफ्त के वीडियो को लाइक करना, तो अभी के अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्ची श्रद्धा से जय बजरंग बली जरूर लिख दीजिए। पवन पुत्र हनुमान जी आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे। और जो आज कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली लिखेगा उसे अगले 24 घंटों में एक बड़ी खुशखबरी मिलेगी। तो अभी के अभी जाइए और लिख दीजिए जय बजरंग बली। आइए दोस्तों, जानते हैं कि आखिर वह कौन सी गलतियां हैं जो आपको करना बंद करना है, क्योंकि यह गलती आपके घर को आग लगा रही है। पहली गलती दोस्तों, आप हर किसी को अपना बहुत जल्दी मान लेते हैं। दोस्तों, हर व्यक्ति के ऊपर भरोसा करने लग जाते हैं। आप यह भूल जाते हैं कि अपनों के भी दूसरे अपने होते हैं। दोस्त का भी दोस्त होता है, रिश्तेदारों के भी रिश्तेदार होते हैं। दोस्तों, इसलिए अपने राज किसी को भी बताने से पहले दस बार सोच लीजिए, क्योंकि आप दोस्तों उस व्यक्ति को अपना समझकर, दोस्त समझकर अपने घर परिवार की बातें, अपनी कमजोरी उस व्यक्ति को बता देते हैं और वह व्यक्ति उसके अपनों को बता देता है और ऐसे करके उस बात का ढिंढोरा पीट जाता है और फिर आपके घर में लगती है आग। इसलिए अपने घर परिवार की बातें किसी को भी न बताएं। साथ ही अपनी कमजोरियों को अपने तक ही रखें, किसी को भी न बताएं कि आपकी कमजोरी क्या है। दोस्तों, कई लोग होते हैं जो अपना दुखड़ा दूसरों के सामने रोते हैं। देखिए, अगर आप अपना दुखड़ा लोगों के सामने रोओगे तो लोग आपकी मदद बिल्कुल नहीं करेंगे, बल्कि उस दुखड़े का मजाक जरूर उड़ाएंगे। सहानुभूति की चाह में आप दोस्तों सभी को बताते हैं, लेकिन सहानुभूति कुछ समय के लिए होती है, लेकिन हमेशा हमेशा के लिए आपकी जो छवि होती है वह खराब हो जाती है। इसलिए अपने दुखड़े अपने तक ही रखें। लोग आपकी मदद नहीं बल्कि आपका मजाक उड़ाएंगे। अगली चीज है दोस्तों, आप बहुत भावुक, बहुत दया रखते हैं सबके प्रति। बंद कर दीजिए अभी के अभी। मैं आपको कई बार समझाया हूं, कई बार मैंने आपको टोका है कि लोगों का भला करना बंद कर दीजिए। पहले अपना सोचिए, अपने बाल बच्चों का सोचिए। लोगों का भला कर करके आपने अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली है। आज दोस्तों आप सभी लोगों से पीछे रह गए हो। जिसका भला आपने किया है वह आपसे कई गुना आगे निकल चुका है, और जब आपको जरूरत पड़ी तो उसने दोस्तों आपको पीठ दिखा दी, मुंह पर मना कर दिया। लेकिन जब आपके पास उतनी सर्व सुविधा भी नहीं थी तब भी आपने उसकी मदद करें। लेकिन उस व्यक्ति के पास सब कुछ है, फिर भी वह आपको पूछ तक नहीं रहा है। इसलिए चतुर चालाक बनिए, लोगों की मदद करो, लेकिन दिमाग से करो। जब आपके पास सौ रुपए हो तो एक रुपए की मदद करो। जब आपके पास दस लाख हो तो दस हजार हजार की मदद करो। लेकिन आप तो दानवीर कर्ण हैं।
दोस्तों, आपके पास दस रुपए होते हैं तो आप क्या करते हो? पांच रुपए उधार ले लेते हो और पंद्रह रुपए करके आप मदद कर देते हो, बल्कि खुद गड्ढे में गिरकर लोगों की मदद करने चाहते हो। आप सोचते हो कि वह मेरा अपना है, वह मेरा दोस्त है, मेरा रिश्तेदार है, मुझे उसकी मदद करनी चाहिए। लेकिन दोस्तों, हर कोई व्यक्ति ऐसा नहीं सोचता है, इसलिए थोड़ा स्वार्थी बन जाइए, क्योंकि जब आप दुख में होंगे तो आपका काम कोई और नहीं करेगा, आपका काम केवल आपका बचाया हुआ धन ही करेगा। इसलिए थोड़ा सा चतुर चालाक बन जाइए। अब दोस्तों, मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा कि आपके अंदर दोस्तों काफी चुस्ती फुर्ती है, लेकिन कभी-कभी आप आलसीपन बहुत ज्यादा कर देते हो। आपके पास अवसर भी बहुत आते हैं पैसा कमाने के, धन कमाने के, लेकिन आप दोस्तों सबसे पीछे रह जाते हैं। लेकिन अब आपको ऐसा नहीं करना है, आपको दोस्तों सबसे आगे चलना है, यानी कि जब जब अवसर आए उस अवसर को आपको तुरंत लपक लेना है। अब अगले दोस्तों सात दिनों की मैं बात करूं तो दोस्तों अगले सात दिन बहुत ही शानदार दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि सितारों ने जो पलटी मारी है दोस्तों उसका असर बहुत ही शानदार आपके ऊपर दिखाई दे रहा है, आपकी राशि के लोगों की। दोस्तों यूं समझ लीजिए लॉटरी लगने वाली है, चारों तरफ से आपको खूब धन दौलत मिलने वाला है। जी दोस्तों, बिल्कुल सत्य सुना आपने, चारों तरफ से दोस्तों को धन दौलत मिलेगा। यूं समझ लीजिए आप नौकरी करते हैं तो नौकरी से तो आएगा ही, नौकरी के अलावा भी आपको कई जगह से आ सकता है। हो सकता है आपकी कोई पैतृक संपत्ति है उसका समझौता हो जाए, या फिर दोस्तों मामा पक्ष से, ननिहाल पक्ष से भी आपको धन दौलत मिल जाए, ससुराल पक्ष से धन की आवक हो जाए, या दोस्तों आपका कोई दोस्तों पिछले समय में आपने कहीं पूंजी लगाई थी तो उस पूंजी का भी आपको कई गुना रिटर्न मिल जाए, तो काफी अच्छा समय है दोस्तों। इसलिए तैयारी में रहिएगा, कोई गलती मत करिएगा, आलस्य मत करिएगा, बस चौकन्ना रहिएगा, आपका काम बन जाएगा। तो दोस्तों आपके घर की खुशियों को मातम में बदल देगी आपकी सिर्फ यह एक गलती। अगर आज नहीं देखा तो जीवन भर रोना पड़ जाएगा। इसलिए हो जाइए सावधान और अपनी जिंदगी के कीमती वक्त निकालिए और अपनी जिंदगी को सलामत कर लीजिए। दोस्तों अगले सात दिनों के अंदर कई ऐसी चीजें आपके साथ होने वाली हैं जो आपको भी आश्चर्यचकित कर देगी। सितारों के बदलते प्रभाव आपको सावधान कर रहे हैं कि आप दोस्तों केवल यह एक गलती मत करिएगा। अगले सात दिनों में बाकी दोस्तों आपके जीवन में कई प्रकार की खुशियां आ रही हैं। अगले सात दिनों में सारी चीजें बताएंगे, क्या गलतियां नहीं करनी है, क्या सावधानियां आपको अपनानी है। साथ ही दोस्तों आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन होने वाले हैं।
वही दोस्तों, आपका व्यापार कैसा रहेगा, नौकरी कैसी रहेगी, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, प्यार मोहब्बत के सिलसिले कैसे रहेंगे, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, सारी की सारी जानकारियां 100% सटीक इसी वीडियो के अंदर है। तो दोस्तों अंत तक बने रहें और जो भी महादेव का भक्त है इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे। सभी महादेव के भक्त दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखिएगा। देवाधिदेव महादेव आपके ऊपर अपनी कृपा बनाकर रखेंगे। आइए दोस्तों जानते हैं कि आखिर अगले सात दिनों में आपको कौन सी गलती नहीं करनी है और अगले सात दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। ध्यान से सुनिएगा हर एक बात को। आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं एक अनमोल विचार के साथ। दोस्तों इंसान का मुश्किल वक्त उसके लिए एक दर्पण की तरह होता है। इंसान का जो मुश्किल वक्त होता है उसके लिए एक दर्पण यानी कि आईने की तरह होता है, जो हमारी क्षमताओं का हमें दर्शन करवाता है कि हाँ, आखिर असलियत में हम क्या है, असलियत में हम अपने जीवन में क्या-क्या कर सकते हैं। हमारी जिंदगी की असली सच्चाई हमें पता चलती है जब हम मुश्किल वक्त में होते हैं। क्योंकि यूं तो हम दोस्त अंधविश्वास में जीते हैं कि मैं तो यह कल कर लूंगा, परंतु जब असली पहचान अपने आप की तभी होती है जब हमारा मुश्किल दौर चल रहा होता है, तब दोस्तों अच्छे अच्छों को अपनी औकात पता चल जाती है और अपने अपनों की भी सच्चाई सामने आ जाती है कि आखिर बुरे वक्त में कौन अपना है कौन नहीं। असलियत तभी पता चलती है। तो कभी भी आपका मुश्किल वक्त या फिर बुरा वक्त आए तो दोस्तों घबराएं नहीं। ये मुश्किल वक्त केवल इसलिए आया है ताकि आप आगे जाकर एक दोस्त अच्छा जीवन जी पाएं, फोकट के लोगों से दूर हो जाए, अपने आप को भी अच्छा कर सके, अपनी क्षमताओं को और बेहतर कर सके। बस दोस्तों ये ऊपर वाले का ही एक संदेश होता है, उनकी ही एक परीक्षा होती है जिसे पास करके आप जीवन में तरक्की कर पाते हैं। तो घबराइए नहीं, मुश्किल वक्त तो दोस्तों कुछ समय का होता है, कभी-कभी कुछ महीनों का, कुछ सालों का, परंतु जैसे ही वह खत्म होगा आप भी कहोगे कि अरे मजा आ गए। अगर दोस्तों बात अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। बात अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और बोलें राधे राधे जय कन्हैया लाल की। बोले राधे राधे। दोस्तों दोस्तों अगले सात दिनों के अंदर आपको आपको एक गलती नहीं करनी है, वरना आपकी खुशियों को मातम में बदल सकती है। और वह गलती दोस्तों ध्यान से सुनिएगा कि आपकी राशि की दोस्तों कमी है, आपकी राशि के लोगों की कमी है, या यूं कह सकते हैं कि उनका एक दोस्त तो अलग ही चीज है। या दोस्तों नॉर्मल भाषा में कहें कि भावनाओं में आप जल्दी आ जाते हैं, यानी किसी से जुड़े अगर कोई मान लीजिए कि आपका कोई साथी है, जीवन साथी, अगर वह आपसे अच्छे से बात नहीं करेगा, आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करेगा, तो आप बिल्कुल नाराज हो जाओगे, भावनाओं में बह जाओगे, सोचने लगोगे, उदास हो जाओगे। यह आपकी एक कमजोरी है। आप दोस्तों थोड़े से कठोर इंसान नहीं है, बल्कि बहुत नरम दिल के इंसान हैं। अगर आप भी नरम दिल के इंसान हैं तो हमें बताइएगा जरूर। कैसे पता करें कि हम नरम दिल के इंसान हैं? अगर कोई आपसे बुरा व्यवहार करे तो आपको बहुत ज्यादा बुरा लग जाता है, किसी के सामने कुछ कह नहीं पाते हैं, मन ही मन घुटते रहते हैं ये सब। दोस्तों नरम दिल के इंसान की दोस्तों खासियत है हर किसी पर बहुत जल्दी विश्वास कर लेना, उसी की बातों में आ जाना। धोखा बहुत ज्यादा खाते हो आप लोग, ये सब आपकी निशानी है। किसी से प्रेम में भी बहुत जल्दी पडिडिएट जाते हो। कोई मीठा बोल लेता है तो आपको लगता है कि यह तो मेरा भला चाहता है, ये तो केवल मेरा इंसान ही है, मेरा अपना ही है। और फिर बाद में क्या होता है कि आपकी भावनाओं से हर कोई खेल जाता है, हर कोई फायदा उठा लेता है। फिर चाहे कोई सा भी क्षेत्र हो, प्यार मोहब्बत में भी धोखा मिल जाता है, फिर चाहे नौकरी, व्यापार या कोई पेशों में भी आपको ठग सकता है। ऐसे बहुत सी चीजें हैं। तो दोस्तों आपको गलती कहां नहीं करनी है, आपको बनना है थोड़ा सा चतुर, चालाक और थोड़ा सा कठोर। जब तक आप कठोर दिल के नहीं बनोगे, हर कोई आएगा आपकी भावनाओं के साथ खेलेगा और आपको दोस्तों लूट कर ले जाएगा, आपको धोखा देकर चल जाएगा, आपका फायदा उठाएगा और वह का फायदा उठाकर चला जाएगा, उसका काम बनेगा और वह निकल जाएगा। तो यह चीज नहीं होनी है। आपको थोड़ा सा चतुर चालाक बनना है। हर किसी के ऊपर आसानी से भरोसा नहीं करना है और हर किसी पर दोस्तों आंख मूंद कर भरोसा करने की आदत इसको पूरा मिटा दें। हम ये नहीं कह रहे हैं कि सबको शक की नजर से देखो, आप यह बिल्कुल नहीं कह रहे हैं। दोस्तों विश्वास करें, परंतु अंधविश्वास किसी से भी ना करें। अपने अंदर एक चालाकपन होना चाहिए कि हां, सामने वाले को देखकर ही पहचान लें कि वह कैसा है कैसा नहीं। ऐसा नहीं कि दो दिन किसी के साथ बिताए और उसको ऊपर पूरा ही विश्वास कर लिया, अपनी जमीन जायदाद भी उसके नाम कर दी। ऐसा अंधविश्वास आपको नहीं करना है। साथ ही अगले सात दिनों में कोई भी आपकी भावनाओं के साथ खेल सकता है, किसी के ऊपर भरोसा न करें। और साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि किसी के साथ भी प्रेम में पड डी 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 ढे तो थोड़ा सा अपने दिल को कम यूज करें, अपने दिमाग को ज्यादा यूज करें, क्योंकि कौन आपकी भावनाओं के साथ खेल जाए कुछ कह नहीं सकते। और अगली चीज है, भावनाओं में बहकर कोई निर्णय या कोई भी गलत चीज न करें, वरना कोई आपका निर्णय गलत भी हो सकता है। आपके इस स्वभाव का कोई अन्य व्यक्ति फायदा भी उठा सकता है। बेहतर होगा कि अपना व्यावहारिक दृष्टिकोण रखें, अपना नफा नुकसान देखकर ही कोई भी कार्य को अंजाम दें। कोई आपके पास आएगा, थोड़े बहुत आंसू निकालेगा और कहेगा कि मैं जीवन में ये हो गया, परेशानी है, तो आप दोस्तों अपने जीवन को भूलकर उसकी परेशानी को ठीक करने मत लग जाना।
पहले अपने जीवन को भी देखिए कि आप क्या कर रहे हो। आपके पास पैसा नहीं है और आप दूसरों सामने वाले को ही पैसा दिए जा रहे हो। कोई आएगा, उदाहरण तौर पर कहते हैं कि कोई आपके पास आया कह रहा है कि मैंने दो दिन से रोटी नहीं खाई है, मुझे खाना दे दीजिए, और आपके पास भी दोस्तों उतना खाना नहीं है, केवल थोड़ा सा बचा हुआ है, और आप तो ठहरे बहुत दयालु इंसान, आप तो अपना खाना भी उसे दे देंगे और फिर आप खुद भूखे रह जाएंगे, तो ऐसा काम नहीं करना है। समझ गए? थोड़ा लंबा समय ले लिया, परंतु समझाना जरूरी था। चतुर चालाक बन जाए, हर किसी पर अंधा विश्वास ना करें। दोस्तों, कुल मिलाकर अगले सात दिन ध्यान से सुनिएगा। बिजनेस में नए एग्रीमेंट और प्रोजेक्ट हासिल हो सकते हैं। निवेश अगर कर रहे हो तो सावधानी से करें, नुकसान होने की आशंका है। वर्तमान गतिविधियों पर अपना ध्यान रखें। सरकारी नौकरी वाले लोग अपने कार्यभार से संतुष्ट रहेंगे। पारिवारिक सुख शांति व खुशनुमा माहौल रहेगा, जबकि प्रेम संबंध में गलतफहमियां हो सकती हैं। पर साथ ही दोस्तों, परिस्थितियों को शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाने का प्रयास करें, फिर चाहे प्रेम संबंध हो या पारिवारिक सुख शांति। तली भुनी और गरिष्ठ चीजों का सेवन नहीं करना है। कुछ भी ऐसा नहीं खाना है जो तैलीय हो। गैस और एसिडिटी की समस्या, अन्य शारीरिक परेशानियां भी हो सकती है, इसलिए ऐसा कोई भोजन न करें जिससे परेशानी आपको हो। साथ ही व्यायाम और मेडिटेशन पर भी ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। लोगों की नकारात्मक बातों के कारण दुविधा बढ़ सकती है। कोई आपको उलझा सकता है। मान लीजिए आपका ट्रैक बहुत अच्छा है, आप अपने कार्य में आगे बढ़ते जा रहे हो, परंतु कोई आपको उलझा सकता है। बातों ही बातों में कोई आपको उलझा के रख देगा, इसलिए लोगों की गलत बातों में न आए। परिवार के लोगों की जो अपेक्षाएं हैं थोड़ी सी कम हो सकती है। अपनी भावनाओं को स्पष्ट रूप से नहीं बोल पाते हो आप लोग। कभी-कभी आपके मन में क्या है, आपके दिल की बात क्या है, आप लोगों को एकदम से नहीं बता पाते, जिसके कारण निराशा बढ़ जाएगी। ध्यान रखिए, तनाव दूर करने का प्रयास करें। अपनी जो दिल की बातें हैं किसी ऐसे इंसान से कहे जिस पर आपको भरोसा है, लेकिन बोलना जरूरी है, क्योंकि जब तक आप नहीं बोल लगे तब तक ये जो आपके अंदर का तूफान है, अंदर की दुविधा है, बढ़ती जाएगी। इसलिए बोलना जरूरी है। जो लोग व्यापार से जुड़े लोग हैं उनके लिए अच्छे संकेत मिल रहे हैं। नौकरी वालों को थोड़ा सा संभलने की जरूरत है। कोई गलती मत करिएगा, वरना नौकरी से हाथ धोना पड़ सकता है। अपने काम टाइम पर पूरा करें, इधर उधर की बातों से दूर रहें, अपने काम से मतलब रखें। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा है ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो में बस आज के लिए इतना है। धन्यवाद। जय माता दी। आपका भविष्य उज्जवल हो, ऐसी हमारी कामना है।